पेक्खा कोड़े आठी आमा देर जोसो श्री प्रधान मंत्री विश्व बरेन नो नेता श्री नरेंद्रो दामुदार्दास मोदीजी मैं आग्रह करूंगा नरेंद्रो दामुदार्दास मोदीजी को सम्मधन के लिए भारत माता के आमार प्रयो मा भाई दादा दीदी एबन बुने देर शादोर नमस्कार जानाई मेरो प्यारो आमा बाबा दाजू भाई दीदी बैनी सबै इलाई देरो देरो नमस्कार मोर प्यारा माई बाप दादा भाई दीदी बहेन सब कोई के नमस्कार चाई बागान में काम करने वाले सभी परिवार जनों को भी इस चाई वाले का प्रणाम मैं जब भी नौर्द मंगाल आया हूँ तो आप सभी की तरप से भरपूर आशिरवाद मिला है विशेज रुप से हमारी माताएं बहने बेटियों की तरप से जो स्नेह मिलता है वो अदभूत है यहां तो जलपाई गुड़ी कुछ विहार अलीपूर दुवार उत्तर और दक्षिन दिनाजपूर और मालदा तक के अनेक साथियं आये हैं अपने परिवार के लोगों भीक के बीच आकर मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है मैं सबसे पहले तो आप सब की छमा चाहता हूं मुझे आने में थोड़ा विलंभ हो गया आपको इंतजार करना पड़ा आज हुबे में काजी रंगा बेथा फिर रोणा चल गया पिर आसाम में कायरकम किया फिर यहां आया हूं और यहां से भी काशी जा रहा हूं और यहां रास्ते में बारा किलोमेटर का रोड़ शोख जो प्लान किया हुआ नहीं था अचानक और उनके सम्मान में मैं जरा गाड़ी दिरे चला रहा था और उसके कारान मुझे यहां पहुंचने में विलंब हुआ आप सबको दिक्कत हुई इसके लिए मैं ख़बा मांगता हूं मैं यहां कई बारा हूँ इसी मेंदान में कई बारा आया हूँ लेकिन आज मैं देख रहा हूँ उदर वो रोड भी पुड़ा भरा पड़ा है चारो तरफ लोग ही लोग है और जब यहां आते हैं न तो एक प्रकार से मीनी भारत के दर्शन होते हैं लगू भारत नजर आता है जितनी विविदता जितनी वाइब्रेंसी इस छेत्र में दिखती है बैसी कम ही जगह पर नजर आती है साथियों मैं जिस तरह का जीवन जीकर यहां आया हूँ मैंने देश की अनेकों माताओं को छोटी छोटी सुविधाओं के लिए संगस करते हुए देखा और इसलिए मैं सौचालय, नल से जल, मुप्त बिजली कनेक्शन, बैंक का खाता, प्रेग्डेंसी के समय आर्थिक मदद, ऐसी हर बात पर ध्यान रखता हूँ, जोड़ दे रहा हूँ, और मेरी हर माता बहन के जीवन, हर गरीब परिवार का जीवन सरल हो, इसके लिए मैं कोशिश करता हूँ, और हमारा ये तो पहाड़ी क्षेत्र है, ये तो हमारे चाय बागानों और चाय समिकों का क्षेत्र है, यहाँ पानी और लकड़ी का प्रबंद करने में कितनी मुसिबत हमारी बहनों को जेलनी पड़ती थी, ये समस्याय सब को दिखती लेकिन पहले लेप्ट ने आपकी नहीं सुनी और फिर टीमसी ने भी आपको नजर अंदाज कर दिया, ये तो गरीबों की जमीन हरपने में जुटे थे, इसलिए जब आपने मुझे अउसर दिया, तो मैंने यही सुविधाएं अपने परिवार के आप सभी सदस्यों को पहुँचाईए, अब देखिए, हमने बहनों के उजवला के तहद मुफ्त गैस कनेक्शन दिया, लेकिन यहां की टीमसी सरकार, चौदा लाग से जादा बहनों को, उजवला के गैस कनेक्शन भी नहीं देने दे रही, बीते कुछ समय में हमने उजवला की करोडों बहनों के लिए, गैस सिलिंडर बहुत सस्ता किया, कल महिला दिवस पर बहनों के लिए, एक और फैसला आमने लिया है, अब सभी बहनों के लिए, गैस सिलिंडर सो रुपिये और सस्ता हो जाएगा, साथियों, जो परिवार का सदस्य होता है, वो आपके सुख दुख का भी साथी होता है, मैं जानता हूँ, कोरोना के दौरान, मेरे गरीब परिवार कितनी बड़ी चिंता से गिरे हुए थे, इसलिए मोदी ने देश के अपने परिवार्जनों को मुप्त राशन देने की योजना शुरू की, क्योंकि मेरा मकसद यही था, किसी भी गरीब का बच्चा रात को भूखा सोना नहीं चाहिए, किसी गरीब का घरकर का चूला बुजना नहीं चाहिए, और आब इस योजना को, मुप्त राशन की योजना को, मोदी ने पांच साल के लिए और बड़ा दिया है, और इसका बहुत बड़ा लाब, चाहिए बागान में काम करने वाले हमारे स्रमिक साथियों को मिलेगा, लेकिन साथियों, टी-म-सी, कॉंग्रेज, लेप, इनका जो इंडी गड़बंधन, आपको मुप्त राशन देने का भी विरोध कर रहा है, यहाँ बंगाल में तो ब्रश्ट, ब्रश्ट टी-म-सी सरकार, दलीत, आदिवासी, OBC, महिला विरोधी टी-म-सी सरकार ने तो, आपके राशन की योजना में ही गोटाला कर दिया, इनके नेता, इनके मंत्री, राशन गोटाले के मामले में, जेल में है, मोधी ने अपने गरीब परिवारों को, राशन के साथ साथ, मुप्त इलाज की गारंटी भी दी है, लेकिन ब्रश्ट और गरीब विरोधी, टी-म-सी सरकार, यहां आयुश्मान योजना लागू ही नहीं कर रही है, टी-म-सी सरकार आपको, कदम कदम पर लूट रही है। मुदी मंद्रेगा की मजदूरी का पैसा दिल्ली से भेटता है, लेकिन यहां की टी-म-सी सरकार ने, अपने तोला बाजों को फाइदा पहुचाने के लिए, यहां पच्चीस लाग फरजी जॉब कोर्ट बना करके लोगों को दे दिये। मुदी गरीब के घर के लिए पैसा बेचता है, तो टी-म-सी सरकार तोले आबाजों के चूने लोगों को आपका पैसा दे देती है। टी-म-सी को आपकी तकलिप से, आपकी परेशानियों से कोई कष्ट नहीं होता। संदेश खाली में गरीब, दलीत, आदिवासी भेनों के साथ, टी-म-सी के नेताओं ने क्या क्या किया है, इसकी चर्चा आज पुरे देश में हो रही है। महिलाओं पर अत्याचार और गरीब की कमाई को लूटना यही टी-म-सी के तोला बाजों का काम रहा है। और साथियों नौर्थ मंगाल के साथ तो टी-म-सी कॉंग्रेस और लेप के इंडी गडबंदन ने बहुत जादा बेदभाव किया है। इन लोगों ने इसक्षेत्र को विकास से तो वंजीत रखा ही है। समाज के भीतर भी खाई पैदा की। लेकिन भाजपा के लिए एक-एक गोर्खा का उच्छा, एक-एक राज-म-सी का साहस, एक-एक आदिवाची की द्रड़ता और हर बंगालियों की रचनात मकता, यही विक्सिद बंगाल से विक्सिद भारत के निर्मान की एक उर्जा है। बाजपा, शांती और सवहार्द से हर आकांचा, हर सपने को पूरा करने के लिए प्रतिवद्ध है। तभी तो सेकडों सालों के इंतजार के बाद आयोध्या में एक भव्यर राम मंदिर का अंदिर मार हुआ है। जम्मु कस्वीर से आर्टिकल 370 को हटाया गया है। ऐसे अनेक मुद्दे थे जीन के हल की किसी ने कलपना भी नहीं की थी। लेकिन मोदी ने ऐसे हर मुद्दे को हल किया। हमारे गोरखा भाई बहनों की जो समस्याएं रही है, जो चुनोतियां रही है, उनके प्रती भी बीजेपी हमेशा सम्वेदन सिल रही है। बीजेपी ने आपकी चिन्ताओं को दूर करने का निरंतर प्रयास किया है। अब भी हम समाधान के नदिक है। बीजेपी आपकी अपेशाओं को पूरा करने के लिए अपने प्रयास जारी रखेगी। साथियों, भाजपा के पास नौर्थ मंगाल के विकास के लिए एक स्पर्ष्ट रोड मैप है। हम यहाँ टी, टुरिजम और टिंबर से इससे जुड़े व्यावसाय को बढ़ावा देने में जुटे हैं। इसके लिए यहाँ जरूरी सुविधाओं का निर्मान किया जा रहा है। कम खेत्र में चाय उगाने वाले बंगाल के करीब 40,000 छोटे टी ग्रोवर्स का हित भी भाजपा सरकार की प्रात्विक्ता है। भाजपा ने एंडिये ने छोटे टी ग्रोवर्स को किसान क्रेडिट काड की सुविधा से जोड़ा। भाजपा ने छोटे टी ग्रोवर्स को पी एम फसल भीमा योजना के लाप से जोड़ा। भाजपा सरकार ने यहाँ छोटे टी ग्रोवर्स को सिंचाय की सुविधाओं के लिए आर्थिक मदद की चाय बागान में काम करने वाले स्रमिकों का पैसा सीधे उनके खाते में जाए हमने इस दिशा में भी लगातार काम किया है। साथियों गरीबों के लिए नीरंतर काम की वज़े से भाजपास सरकार के दस साल में पचीस करोर लोग गरीबी से बहार निकले हैं जिनको पहले किसी ने नहीं पूछा मोदी उनको पूछता है। मोदी हर गरीब के लिए जादा से जादा आउसर बना रहा है। लेकिन ये बात उन परिवारवादियों को बिलकुल पसंद नहीं आती जो राजनिती में सत्ता पाने के लिए ही आये हैं। इसलिए वो अपने परिवार को सत्ता के शिर्ष पर रखने के लिए साजी से करते हैं। ये टी एमसी कॉंग्रेस लेप का इंडिक अड़बंदन भी तो यही करता है। टी एमसी वालों को बतीजे की चिंता है। कॉंग्रेस वालों को अपने शाही परिवार के बेटे बेटी को आगे बढ़ाना है। लेप बालों को इन दोनों के साथ ताहल में बनाये रखना है। ताकि उसकी भी गाड़ी चलती रहे। इन लोगों को आपके बच्चों की परवार नहीं है। आपके बच्चों के भविश की चिंता करने वाला अगर कोई है। तो मोदी है, BJP है, NDA का गड़बंदन है। इसलिए आज बंगाल का जन-जन कह रहा है। देश का जन-जन कह रहा है। हार परिवार कह रहा है, मैं हूँ मोदी का परिवार। मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ मुझे किसी के लिए भी कोई bank balance नहीं छोड़ना है। कोई बंगला गाड़ी नहीं छोड़ दी है। मुझे तो संतोस तभी होता है, जब आप जैसे मेरे परिवार के सदस्य को मैं पक्के घर में सारी सहुलियत के साथ जीवन जीते देखता हूं। साथियों भाजपा सरकार यहां कनेक्टिविटी को आधुनिक बनाने के लिए भी लगातार काम कर रही है। थोड़ी देर पहले ही यहां रेल, रोड जैसे अनेक परियोजनाओं का सिला अन्यास और लोकारपन हुआ है। सिली गुड़ी और जलपाई गुड़ी में उसके चोड़े हाइवे और यहां बाइपास बनने से आना जाना और आसान होगा। आज नौर्थ बंगाल की रेल कनेक्टिविटी बहतर हो रही है। हर किसी को इच्छा है कि हां से आधुनिक ट्रेने चले। आने वाले पांच वर्षों में यहां की आधुनिक कनेक्टिविटी नई बुलंदी पर पहुँचने वाली है। साथ्यों किसानों का कल्यान भी हमारी प्रात्विक्ता है। दो दिन पहले ही जूट किसानों के लिए केंद्र की भाजपा सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। जूट का समर्थन मुल्य दो सो पच्चासी रुपिये प्रती क्विंटल बढ़ाया गया है। इससे पस्चिम मंगाल के नौर्धिस के लाखों जूट किसानों को लाभ होगा। दस वर्ष पहले जूट का MSP 2400 रुपिये था और आज ये 5300 रुपिये यानि दो गुने से भी अधिक हो चुका है। किसान हो, नवजवान हो, नारी शक्ती हो, गरीब हो, ये विक्सीद भारत के मजबूत स्तंब है। इसलिए मोदी की हर गारंटी इन सभी को ससक्त करने के लिए है। तभी आज देश कह रहा है, गाउं गाउं से आवाज उठ रही है, बंगाल के कोने कोने से आवाज उठ रही है, अब की बार 400 पार। अपकी बार अपकी बार अपकी बार अपकी बार अपकी बार अपकी बार और आप याद रखियेगा गरीब विरोधी बलीत आधिवासी महिला विरोधी TMC को हटाने का दरवाजा लोगसभाव चुनाव से खुलेगा इसलिए नौर्थ बंगाल की सभी लोगसभाशी सभी पोलिंग बूत हार एक जगापे कमल खिलना चाहिए खिलेगा ना खिलेगा ना मेरा एक काम और आपको करना है आप करेंगे मेरा एक काम जड़ा हाथ उपर करके बताईए करेंगे आप घर घर जाकर कहिए जगा कि मोधी जी आये थे मोधी जी ने आपको नमस्कार भेजा है इतना मेरा काम कर देंगे देखिए हमारा संकल्प है विक्सित भारत होना चाहिए रहा भारत विक्सित होना चाहिए रहा उसके लिए बंगाल भी विक्सित होना चाहिए रहा तो विक्सिद भारत के संकल्प के लिए आप अपना मोबाइल फोन बाहर निकालिए उसकी फ्लैसलाइट चालू कीजिए और विक्सिद भारत के संकल्प को आप सब प्रगट कीजिए आपके मोबाइल फोन जो वहां उपर रोल पे खड़े हैं वो भी निकालें सबके सबके मोबाइल फोन हर एक फ्लैसलाइट चालू करके ये विकास का संकल्प है, ये विक्सित भारत का संकल्प है, ये विक्सित बंगाल का संकल्प है, हम आन बान चान के साथ भारत को विक्सित बनाएंगे, मेरे साथ बोलिये भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, बहुत बहुत धन्यवाद. दुन्नवाद मानुनियों प्रधान मुंत्री के अमदेर सभा